विदेश मंत्री एस जयशंकर ने आतंकवाद को लेकर पड़ोसी देश पाकिस्तान पर निशाना साधा है। उन्होंने पाकिस्तान को आतंकवाद में एक्सपर्ट देश बताया है। उनका कहना है कि जैसे हम I T में एक्सपर्ट है, वैसे ही पाकिस्तान आतंकवाद में एक्सपर्ट है। उन्होंने कहा कि ये काफी सालों से चल रहा है, लेकिन हम दुनिया को समझा सकते हैं कि आतंकवाद आतंकवाद है। आज ये हमारे खिलाफ किया जा रहा है, कल आपके खिलाफ किया जाएगा। उन्होंने कहा, आतंकवाद के मामले में दुनिया की समझ पहले के मुकाबले काफी ज्यादा बढ़ गई है। दुनिया इसे बर्दाश्त नहीं करेगी। आतंकवाद का इस्तेमाल करने वाले देश दबाव में हैं। उन्होंने कहा कि जब भी किसी देश का निशाना बनाया जाता है तो मुंहतोड़ जवाब दिया जाता है। मैं कहूंगा कि यह भी कूटनीति का एक उदाहरण है। बता दें, विदेश मंत्री एस जयशंकर नवरात्रि उत्सव में शामिल होने के लिए कम से कम पचास राजदूतों और उच्चायुक्तों के साथ शनिवार को गुजरात में वडोदरा पहुंचे थे। इसी दौरान उन्होंने यह बात कही। गुजरात से राज्यसभा सदस्य जयशंकर ने यहां पहुंचने के बाद ट्वीट किया था, नवरात्रि के अनुभव लेने के लिए वडोदरा पहुंचे राजदूतों और उच्च युक्ताओं को देखकर बहुत अच्छा लगा। आज रात इस कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए बहुत उत्साहित हूं। विदेश मंत्री एस जयशंकर का आतंकवाद को लेकर बड़ा बयान ऐसे समय में सामने आया है जब हाल ही में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने पिछले महीने उज्बेकिस्तान में शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन में वैश्विक नेताओं की उपस्थिति में कहा था कि उनका देश आतंक का शिकार है। मुझे इसके इतिहास में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन इतना ही कहना काफी है कि आतंकवाद को राक्षस को हराने के लिए हमें बहुत बड़ी कुर्बानियां दी हैं। हजारों पाकिस्तानी शहीद हुए।
हमारे एक पड़ोसी हैं जो माने एक किस्म से जैसे हम I T के एक्सपर्ट हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के, वो इंटरनेशनल टेररिस्ट के एक्सपर्ट हैं। हाँ? अब उनके यहाँ और सालों से ये चल रहा है कि हम इसका सामना कैसे करें, और इसमें जो है हम दुनिया में हम दुनिया को हम समझा पाए कि आतंकवाद जो है, कभी आप ये नहीं समझिए कि आतंकवाद राजनीति है या कूटनीति है। आतंकवाद आतंकवाद है। आज हमारे खिलाफ किया जा रहा है, कल आपके खिलाफ ये होगा। और दुनिया आप समझ चुकी है। आपने देखा होगा कि आजकल आतंकवाद पर दुनिया जो है, जो पहले जो मानती थी कि हाँ कहीं कहीं और हो रहा है तो हमें क्या परवाह है इसमें, अभी इसमें हम दुनिया को एक किस्म से साथ लाने में हमें, मैं नहीं कहूंगा कि पूरी सफलता मिली है, पर पहले से जो है दुनिया की समझ पहले से ज्यादा है। दुनिया आजकल कम बर्दाश्त करती है इसको, और इसके कारण जो है जो भी देश आतंकवाद का उपयोग करता है उन पे आज वो दबाव है, वो हिचकिचाते हैं और कभी-कभी जब कुछ करते हैं उसका जवाब तो आप जानते ही हैं। तो तो ये भी एक मैं कहूंगा कि कूटनीति का एक उदाहरण है।